यदि आपके पास में भी पैन कार्ड है और आपने उसको आधार कार्ड से लिंक नहीं करवाया है और लिंक करवाने के लिए इधर उधर भटक रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए है। इनकम टैक्स ऑफ इंडिया ने यहाँ पर आपको कुछ राहत दी है। अब से आपको 30 जून 2023 तक का टाइम आपको यहाँ पर दिया गया है। अब आप 30 जून 2023 तक पैन कार्ड और आधार कार्ड को लिंक करवा पाएंगे और इसकी सूचना इनकम टैक्स ने अपनी वेबसाइट और अपने ट्विटर हैंडल पर भी दे दी है और इसके लिए आवश्यक आदेश भी जारी यहाँ पर हो गए हैं। पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करवाना बहुत ज़रूरी है। यदि आप लिंक नहीं करवाते हैं तो फिर आपको कोई भी टीडीएस का रिफंड नहीं मिलेगा और साथ ही आपको बैंक में लेन देन करने में भी समस्या यहाँ पर आ सकती है। साथ ही पैन कार्ड नहीं होने की दशा में आपका ज़्यादा टीडीएस या ज़्यादा टीसीएस यहाँ पर काटा जाएगा। हालांकि यदि 30 जून तक भी आपका पैन कार्ड और आधार कार्ड यहाँ पर लिंक नहीं होता है तो 1 जुलाई 2023 के बाद में 30 दिन का टाइम आपको मिलेगा। उसके अंदर आपको आवश्यक फॉर्मेलिटीज करके हज़ार रुपये की पेनल्टी देकर आप उस पैन कार्ड को वापस चालू करवा सकते हैं। इसी प्रकार की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. नमस्कार।